हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बीते रोज यानी कि 17 जून को हमारे सामने एक बेहद दुखद घटना सामने आता है, जहां पे एक एक्सप्रेस ट्रेन और goods train के बीच में टक्कर होता है, जिस टक्कर में एज पर मीडिया रिपोर्ट 10 लोगों की जान जाती है और कुछ 40 से भी अधिक लोग घायल होते हैं। जब भी हमारे बीच इस टाइप का कोई भी इंसिडेंट सामने आता है, तब हम असल मुद्दे से भटक के हर बात में राजनीति करना शुरू कर देते हैं। एज अ रिजल्ट ये होता है कि एक्सीडेंट क्यों हुआ और किस तरीके से हम उस एक्सीडेंट को रोक सकते थे, इसके बारे में हम बात ना करके रूलिंग पार्टीज और ऑपोजिशन पार्टीज के बीच में एक पॉलिटिकल डिबेट शुरू हो जाता है। इसी बीच इस वीडियो में हम रेलवे के द्वारा क्या कहा गया है और क्यों ये goods train और एक्सप्रेस ट्रेन के बीच में एक्सीडेंट हुआ, उसको हम जानेंगे। एज एन रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हम समझेंगे कि एग्जैक्टली ये इंसिडेंट क्यों हुआ और किस तरीके से अगर कोई भी देश रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च ना करे और समय के साथ अगर अपने टेक्नोलॉजी को इन्हेंस ना करे तो इस टाइप की जो घटना है वो घटती रहेंगी। यहाँ पे मेरा कहने का ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि जो रूलिंग गवर्नमेंट है आप उनसे सवाल ना पूछें। बिल्कुल सवाल पूछना हमारी जिम्मेदारी बनती है, लेकिन हमें ये भी देखना है कि हम सवाल बहुत ही रिस्पॉन्सिबल तरीका से पूछें, ना कि गवर्नमेंट को सिर्फ और सिर्फ क्रिटिसाइज करने के लिए पूछें। रेलवे के बारे में कहा जाता है कि रेलवे भारत का बैकबोन है और जितना कैपेसिटी रेलवे कैरी करता है उस हिसाब से रेलवे में इन्वेस्टमेंट नहीं होता है, चाहे किसी पॉलिटिकल पार्टी की सरकार क्यों ना हो। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी जो सत्ता में होते हैं, अगर वो ये कोशिश करते हैं कि कुछ किराए को बढ़ाया जाए ताकि उस बढ़े हुए किराए से हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में या सिस्टम को इन्हेंस करें, तो जो अपोजिशन पार्टी होते हैं वो इतना ज्यादा प्रोटेस्ट करना शुरू कर देते हैं कि सरकार को अपने फैसले को रोल बैक करना होता है। तो एज अ रिजल्ट ये होता है कि अगर आपके पास पैसे ही नहीं होंगे तो कहीं ना कहीं आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे, और जब आप इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाएंगे तो इस तरीके का जो एक्सीडेंट है वो होता रहेगा और कुछ दिनों के बाद हम चीजों को भूलते रहेंगे। अब क्योंकि ये घटना कल सुबह ही घटा है, इसलिए अभी भी इस इंसिडेंट के ऊपर इन्वेस्टिगेशन हो रहा और रेलवे के द्वारा बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन शेयर नहीं किया गया है, लेकिन जो इंफॉर्मेशन शेयर किया गया है उसके हिसाब से जो सिग्नल था वो फॉल्टी था और जो goods train के ड्राइवर थे उनको जितना स्पीड कहा गया था ट्रेन को चलाने के लिए उससे अधिक स्पीड में चला रहे थे। एक बात का ध्यान रखा जाए कि ये जो स्टेटमेंट दिए गए हैं ये रेलवे के द्वारा दिए गए हैं और जो goods train के ड्राइवर हैं उनकी भी मौत हो गई इस घटना में। अब कुछ बहुत ही बेसिक सवाल दिमाग में आ सकता है कि अगर सिग्नल फॉल्टी था तो ट्रेन ऑपरेट ही क्यों हो रहा था। तो रेलवे के हिसाब से अगर किसी भी जगह पे सिग्नल काम नहीं करता है, और जो कि बहुत ही ऑब्वियस सी बात है, टेक्निकल ग्लिचेस हर जगह आते हैं, लेकिन कहीं पर टेक्निकल ग्लिचेस आते हैं इसका ये मतलब नहीं होता है कि आप एंटायर सिस्टम को रोक देंगे। तो जो प्रोटोकॉल फॉलो किया जाता है रेलवे के द्वारा वो ये है कि एक पास को इशू किया जाता है, जिस पास को टेक्निकल लैंग्वेज में कहते हैं टी ए नाइन वन टू। इस पास को goods train के ड्राइवर थे उनको दिया गया था और साथ में kanchanjunga express के जो ड्राइवर थे उनको भी दिया गया था। इसके हिसाब से था कि जितने भी फॉल्टी सिग्नल्स थे उन सबको सरपास करना था। तो सवाल आ सकता है दिमाग में कितने सारे फॉल्टी सिग्नल्स थे, तो टोटल 9 फॉल्टी सिग्नल्स थे और वो सारे के सारे सिग्नल्स को क्रॉस करने की परमिशन दी गई थी। ये वो ऑफिशियल लेटर है यानी कि टी ए नाइन वन टू है, जिसके तहत अगर कहीं पे भी फॉल्टी सिग्नल होता है तो एक्सप्रेस ट्रेन या goods train के ड्राइवर को ये बता दिया जाता है और उनको परमिशन दे दिया जाता है कि आप उन सारे सिग्नल को क्रॉस कर सकते हैं। लेकिन इसका ये कहीं से मतलब नहीं है अगर आपके पास टी ए नाइन वन टू पास है तो आप किसी भी प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं करेंगे। अगर किसी भी सर्कमस्टांसेस में ये पास इशू किया जाता है तो साथ में कुछ गाइडलाइंस भी होते हैं। तो वो गाइडलाइंस क्या कहते हैं, तो गाइडलाइंस ये कहते हैं कि जितने भी फॉल्टी सिग्नल्स रहते हैं उस फॉल्टी सिग्नल पे एक मिनट तक उस गाड़ी को रोकना है। साथ में जो गाड़ी की स्पीड होनी चाहिए वो 10 किलोमीटर से अबव यानी कि 10 किलोमीटर पर आवर से अबव नहीं होना चाहिए। और साथ में आपको ये भी इंश्योर करना है कि जो ट्रेन है या जो goods train है उसे कम से कम 150 मीटर का गैप में रखा जाए। कहने का मतलब है ताकि अगर कोई ऐसा goods train या पैसेंजर ट्रेन आ रहा तब उस केस में उस ड्राइवर के पास एक पर्याप्त स्पेस रहे जिस स्पेस में वो अपनी गाड़ी को रोक सके। तो ये मत सोचिए कि अगर किसी भी ड्राइवर को T A nine one two pass अगर इशू कर दिया गया है तो इसका मतलब उनको परमिशन मिल जाता है कि वो गाड़ी को अपने हिसाब से दौड़ाएं। जो रेलवे के द्वारा कहा गया है वो ये कहा गया है कि जो goods train के ड्राइवर थे उनकी गाड़ी की स्पीड 10 किलोमीटर पर आवर से अबव था, लेकिन अभी भी एग्जैक्टली ये नहीं कहा गया है कि उस goods train का एग्जैक्ट स्पीड क्या था। वहीं पे अगर बात किया जाए kanchanjunga express का, तो इसके जो ड्राइवर थे वो जो, जो स्पेसिफिक प्रोटोकॉल फॉलो करना था वो सारे प्रोटोकॉल को वो फॉलो करते हुए आ रहे थे और 9 के 9 सिग्नल्स पे एग्जैक्टली वो वही करते हैं जो कहा गया था, यानी कि कम से कम एक मिनट का आपको स्टॉपेज लेना ही है और आपकी जो ट्रेन के बीच में या आपको कोशिश करना है कि आपको 150 मीटर का जो गैप है उसे मेंटेन करना है। रंगापानी एक स्टेशन का नाम है जो कि New Jalpaiguri के पास पड़ता है और इसी स्टेशन के आसपास एक घटना भी घटी है। तो इसी स्टेशन के जो स्टेशन मास्टर होते हैं वो goods train के ड्राइवर को परमिशन देते हैं कि आप 9 रेड सिग्नल को आप क्रॉस कर सकते हैं। और एज पर रेलवे जो सिग्नल में प्रॉब्लम हुआ था वो उसी दिन यानी कि 17 जून के पांच बज के पचास मिनट में ही होता है और एग्जैक्टली इसी दिन ये घटना भी घट जाती है। जो रेलवे के द्वारा कहा गया है वो ये कहा गया है कि goods train Rangapani station से आठ बज के बयालीस मिनट में चलती है और जो कि आठ बज के पचपन मिनट में kanchanjunga express जो कि रुकी हुई थी उससे जाके टकरा जाती है। तो एज ए रिजल्ट ये होता है कि जो पार्सल कोचेस होते हैं, गार्ड कोचेस होते हैं, वो डीरेल हो जाते हैं, जिसमें goods train के जो ड्राइवर है उनकी भी जान चली जाती है और साथ में जो पैसेंजर्स होते हैं उनकी भी जान चली जाती है। हालांकि गलती जिसकी भी रही होगी, कहीं ना कहीं हमें एक बात को मानना है कि रेलवे जितना बर्डन उठाता है या जितना लेंथ और ब्रेथ इस देश में कवर करता है, अगर सरकार जिसकी भी रही हो, अगर उसमें हम प्रॉपर इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, अगर हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे खर्च नहीं करेंगे, सिस्टम को अगर हम समय के साथ अपग्रेड नहीं करेंगे, तो सरकार चाहे जिसकी भी रही ऐसी घटना घटते रहेंगी और जब भी ऐसी घटना घटेंगी तो हम सरकार को क्रिटिसाइज करते रहेंगे। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि नो डाउट जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उनसे सवाल जवाब होना चाहिए और उनसे ये भी समझना चाहिए कि एग्जैक्टली रेलवे के पास इन सब घटना को रोकने के लिए क्या उपाय है और आने वाले पांच या दस सालों में किस तरीके से हम इन सब घटना को रोक सकते हैं और साथ में अपने पैसेंजर्स के सेफ्टी को कैसे हम इंश्योर कर सकते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.